हादर नियद्यक जी, यहाँ पर बहुत गुस्सा व्यक्तिक किया गया है, जितना होसे का उतने कठेर सब्दे में गुस्सा व्यक्तिक किया गया है। उनका दर्द मैं समझता हूँ, उनकी मुसीबत और यह गुस्चा मैं समझता हूँ, क्योंकि तीर निशाने पर लगा है। बस्टा चार पर एजन्सियां एक्सल ले रही है, उसको लेकर भी इतना गुस्सा, क्या-क्या शब्तों का प्रयोग किया जा रहा है। अधिन अधिक जी, दस साल पहले हमारे सदन में पार्लमेंट में क्या चर्चा होती थी। सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था। प्रष्टाचार की चर्चा पर जाता था। लगातार एक्शन की डिमांड होती थी। सदन यही मांग करता रहता था। एक्षन लोग एक्षन लोग एक्षन लोग। वो कालखन देश ले देखा है। कि चारों तरफ प्रष्टाचार की खबर है और आज जब प्रष्टाचारियों पर एक्षन लिया जा रहा है तो लोग उनका समर्तन में हंगामा करते हैं कि अधनियद्य जी इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजनिति उप्योग के लिए उप्योग किया जाता था बागी उनको कोई काम करने नहीं दिया जाता था अब आप देखिए उनके कालखें में क्या हुआ प्येमले एक के तहट हमने पहले के मुकामले दो गुने से अधिक केस दर्ज गिये हैं कांग्रेस के समय में एडी ने पांच हजार करोड रूपिय के संपति जब्त की हमारे कारकाल में एडी ने एक लाग करोड रूपिय के संपति जब्त की देश का दूटा हुआ माल देना ही पड़ेगा और जिनका इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नोटों के डेर पकड़ी जाते हो और अधिर बाबु तो बंगावल से आते हैं देखे हैं नोटों के डेर होना ने तो किस-किस के घर में से पकड़े जाते हैं किस-किस राज्यों में पकड़े जाते थे यह देश देश यह नोटों के डेर डेकड़े करके चौक गया है लेकिन अब जन्ता को आप मुरग नहीं बना सकते हैं जन्ता देख रही है कि किस प्रकार से यूपिये सरकार में जो प्रस्टाचार की बाते होती थी उसका टोटल 10-15 लाग करोड करहा है चर्चा होती थी हमने लाखों करोड के घोटाले तो अटकाएं लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया गरीबों के कल्यान के लिए अब विच्वालियों के लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है कि डायरेक बेनिफिट ट्रांसफर जंदन अकाउंट आधार मोबाईल उसकी ताकत पहचानी है तीस लाग करोड रुपय से जादा रकम हमने लोगों के खाते पे सीधी पहुंचे हैं अगर कॉंगरेस के प्रधान मंत्री ने कहा था कि एक रुपया भेजते हैं पंदरा पैसे पहुंचते हैं अगर उस हिसाब से मैं देखूं तो हम जो जो तीस लाग भेजे हैं अगर उनका जमाना होता तो कितना रुपया कहां चला जाता इसका हिसाब लगाईए पंदरा परसंट बुश्किल से लोगों के पास पहुंचता बागी सब कहां चला जाता हमने दस करोड फरजी नाम हटाए है अभी लोग पूतन पहले इतना आकड़ा था क्यों कम हुआ आपने ऐसी ववत्ता बनाई थी जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ जन्म नहीं हुआ उसको आपके यहां से विद्वा पेंशन जाते थे और ऐसे सरकारी योधनाओं को मारने की जो रास्ते थे ने दस करोड फरजी नाम बंद की है यह जो परिशानी है ने इन चीज़ों की है पिक रोज मर्रा की काय उनकी बंद हो गई है अधर नियते जी हमने यह फरजी नामों को हटाने से करीब करीब तीन लाग करोड रूप जलत हातों में जाने से बचाएं देश के टैस्ट पेरका पाई पाई बचाना और सही काम में लगा इसके लिए हमने जीवन खापा रख रहे हैं अधर नियर्जिक जी सभी राजमितिक दलों को भी सोचने की जरूरत है और समाज में भी जो लोग बैठे हुन को देखने की जरूरत है आज देश का दुर्भाग्य है पहले तो क्लास्रूम में भी कोई अगर चोरी करता था किसी की कॉपी करता था तो वो भी दस दिन तक अपना भूंकी से कोई दिखाता नहीं था आज जो ब्रस्टाचार के आरोब जीन पर सिद्ध हो चुके हैं जो जेलों मैं समय निकाल करके परोल पर आए हैं आज बॉसिंग बशीन से भी बड़ा कंदे पर लेकर के महिमा मंदन कर रहे हैं अज़े चोरों का सारवजनिक जीवन में कहान ले जाना चाहते हो देश को सजा हो चुकी है मैं यह तो समझता हूं कि आरोब जो हैं उनके लिए तो आप सुछ चरते हैं लेकिन गुन्ह सिद्ध हो चुका कि जो सजाकार में कर नहीं इन एचंहें का महमामंडन करते हो आप कौनसा कल्चर देश की अभावी पिडी को क्या प्रेंदा देना चाहते हो अब कौन से और ऐसे कौनसे आपके मजबूरी है और ऐसे लोगों का महमामंडन किया जा रहा है उनको महान बताये जा रहा है जहां सम्मिधान का राज है जहां लोग कंत्र है माने दगी ऐसी बाते ब्लंबी नहीं चल सकती है यह लोग लिख करते रखें कि जो महमा मंदर का काम चल रहा है उनका वह अपने अपने ही खात में की चिठी पर सिगनेचर कर रहें लोग कि आदे ने देखनी जांच करना कि एजन्सियों का काम है एजन्सिया स्वतंत्र होती है और समिधान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जज करने का काम नयाय दिसका है और वो अपना काम कर रहे हैं और अध्यजी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूंगा जिसको जितना जुल्म मुझ पर करना है कर ले मेरी ब्रस्टाचार के खिलाब लडाई चलती रही जिसने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा जिनोंने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा यह मैं देश को इस सदन की पवित्र जगा से वादा करता जिसको जो अरुप लगाने लगाने लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है और लूटाना पड़ेगा आधने अद्धिक जी देश सुरक्षा और सांती का एसास कर रहा है पिछले दस वर्ष की तुलना में सुरक्षा के चेत्र में वेश आज वाकई ससक्त हुआ है आतंगवाद नक्सलवाद एक छोटे डायरे में अपसिम्ता हुआ है लेकिन भारत की जो टर्रिज्म के प्यती जीरो टॉलरंस नेती है आज पूरे विश्व को भी भारत की इस नेती की तरफ चलने के लिए मजबूर होना प्राइब भारत की सेनाएं सीमाओं से लेकर के समंदर तक अपने सामर्थ को लेकर के आज भी उत्तात है हमें हमारी सेना के परातम पर दर्वा होना चाहिए हम कितना ही उनके मोरल तोड़ने की कोशिश करें मुझे मेरी सेना पर भरोसा है मैंनुकर सामर्थ को देखा है कुछ राजनेता सेना के लिए हलके फुलके शब्द बोल दें इससे मेरे देश की सेना डिमरलाइज होगी एक सपनों में कोई रहते तो निकल जाए देश के मुड़ को वो खतम नहीं कर सकते हैं और किसी के एजन्ट बन करके इस प्रकार की भाषा अगर कहीं से भूपती है कि देश कभी स्विकार नहीं कर सकता है और जो खुले आम देश में अलग देश बनाने की बखालत करते हैं और जोड़ने की बाते छोड़ो तोड़ने की कोशिस कर या अपके अंदर क्या पड़ा हुआ कि तो टुक्ड़े करके बीबी आपके मन को समाना नहीं हुआ है तो बेश के इतने टुक्ड़े कर चुके हो आप और पुगड़े करना चाहते हो कब तक करते रहोगे आधानिय अद्धक जी इसी सदन में अगर कश्मीर की बात होती थी तो हमेशा चिंता का स्वर निकलता था छिटा अगसी होती थी आरोप प्रत्यारोप होते थे आज जम्मु कश्मीर में अभूत पुर्व अभिकास की चर्चा हो रही है और तिगर्व के साथ लोगों ने जिस प्रकार से उसको गले लगाया है कश्मीरी जनता ने जिस प्रकार से गले लगाया है और आखिर के लिए समस्या किसकी देन थी किसने देश के माथे पर मारा था किसने बारत के समिधान के अंदर इस प्रकार की दरार करके रख्य हुई थी अगर नहरुजी का नाम लेते हैं तो उनका बुरा लगता है लेकिन कश्मीर को जो समस्या जिलनी पड़ी उसके मूल में उनकी यह सोचती और उसी का प्रणाम है देश को बुकत्ता प्लाई जम्मु कश्मीर के लोगों को देश के लोगों को नहरुजी की गलतियों का बहुत बड़ी किमत चुकानी पड़िए अधरिय अधर्जिग जी वो भले गलतिया करके गए लेकिन हम मुचिबते जेल करके भी गलतियों सुधाने के लिए हमारी कोशिच जानी रखे हैं हम रूकने वाले नहीं हैं हम देश के लिए काम करें लिए निकले हुए लोग हैं हमारे लिए नेशन फरस्ट है मैं सभी राजनितिक जलों के नेताओं से आगरत हुगा सभी मान्य सदस्यों से आगरत हुगा है भारत के जीवन में बहुत बड़ा आउसर आया है वैश्विक परिवेश में भारत के लिए बड़ा आउसर आया है एक नए हात में विश्वास के साथ आगर बढ़ने का आउसर आया है राजनितिक अपनी जगा पर होती है आरोब प्रत्य अरोब अपनी जगा पर होता है लेकिन देश से बढ़कर कुछ नहीं होता है और इसलिए आगे मैं निमंस्तर देता हूँ आपको कंद से किंदा मिला करके हम देश के निर्मान के लिए आगे बढ़े है राजविति में किसी भी जगा पर रहते हुए भी राष्ट्रे निर्मान में आगे बढ़ने में कोई रुकावट नहीं आती है अब इस रह को मत आ मैं आपका साथ मांग रहा हूँ मा भारती के कल्यान के लिए साथ मांग रहा हूँ मैं विश्व के अंदर जो अवसर आया है उस अवसर को बुनाने के लिए आपका साथ मांग रहा हूँ मैं आपका सयोग चाहता हूं एक सो चालीस करोर देशवास्चों की जिन्दगी को और सम्रुद्ध बनाने के लिए और सुखी बनाने के लिए लेकिन अगर आप साथ नहीं दे सकते हैं और अगर आपका हाथ इंटे फैकने पर ही तुला हुआ है तो आप लिख करके रखिये आ आपके हर ईट को मैं विक्सिद भारत की नीव मजबूत करने के लिए लगा हुगा और देश को सम्रुद्ध की और लेके जाएंगे जितने पत्थर उचालने उचाल लिजिए आपका हर पत्थर भारत के सम्रुद्ध भारत के विक्सिद भारत के सपने को सम्रुद्ध बनाने के लिए हर पत्थर को मैं काम में ले लूँगा ये भी मैं आपको दिविश्वाद दिला तो आदर नहत्ब जी मैं जानता हूँ साथ्यों की तकलीव में जानता हूँ लेकिन वो जो कुछ भी बोलते है मैं दुखी नहीं होता अर्दु की होना भी नहीं चाहिए क्योंकि मैं जानता हूं ये नामदार है हम कामदार है और हम कामदारों को तो नामदारों से सुनना ही पड़ता है तो नामदार कुछ भी कहते रहें कुछ भी कहने का उनको तो जन्मजात अधिकार मिले हुई है और हम कामदारों को सुनना ह होता है हम सुनते भी रहेंगे और देश को सहचते भी रहेंगे देश को आगे बढ़ाते रहेंगे